कम तेल का बढ़िया चट पटासा नाश्टा किसको नहीं पसंद होता? हलो माई डियर फ्रेंट्स कैसे हैं आप आज? होपफुली सब ठीक ठाक होंगे तो मैं हूँ शुरता और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मिक्स वेज मूंग डाल केक ये बिल्कुल जटपट बन जाता है और सब को बहुत पसंद आता है तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कप मूंग की डाल को एक घंटे पहले भीगो लिया था अगर आप इस नाश्टे को सुबह सुबह जल्दी जल्दी बनाना चाहते हैं तो आप मूंग डाल को राद भर के लिए भीगो सकते हैं तो यहाँ पे हमारी मूंग डाल भीग करके त्यार हो चुकी है तो अब हम इसको पानी में से निकाल देंगे और डाल देंगे नमक डाल देंगे आधा टीस्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे एक टीस्पून जीरा डाल देंगे तीन से चार हरी मिर्चे बारी काट करके डाल देंगे और एक इंच अद्रक के टुकड़े का पेस्ट डाल देंगे फिर हम इसमें डालेंगे सबजियां तो यहाँ पर मेरे पास एक मीडियम साइज का टमाटर है जिसको मैंने बारी काट लिया है एक शिमला मिर्च और प्याज तो दोस्तो सबजियां आप टोट लिए अपने हिसाब से डाल सकते हैं सर्दियों को आप आप इसमें गाजर भी डाल सकते हैं बस बहुत जादा पानी छोड़ने वाली सबजिया ना डालेगा जैसे की पत्ता गोपी वगएरा वरना आपको ये जो मूंग दाल का जो केक है इसको पकाने में थोड़ सी दिक्कत आएगी तो अब हम इन सबी चीजों को अच्छे से मिक्स कर देंगे तो अब हम इसमें डालेंगे एक चताई टी स्पून बेकिंग सोडा बेकिंग सोडा को खाना वाला सोडा या मीठा सोडा भी कहते हैं तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि इसमें इनो पाउडर डालें तो आप उसका भी इस्तमाल कर सकते हैं मगर डिरेकली पूरे बैटर में एक साथ इखटा इनो पाउडर मट डालीगा क्योंकि यह जो बैटर है यह काफी जादा है इससे बड़े अराम से तीन मूंग डाल केक बन जाएंगे तो अगर आपको इनो पाउडर इस्तमाल करना है तो आप दो चमच बैटर अलग से एक कट काफी नहीं बनेगा तो इस मूंग डाल केक को बनाने के लिए यहां पर मैंने एक नॉंस्टिक कड़ाई ले लिए है और अब हम फ्लेम को कर देंगे मीडियम पे आन और इस कड़ाई में डाल देंगे तीन से चार टीश्पून ओईल ओईल को इस तरीके से अच्छे से फैल देंगे कड़ाई में तो दोस्टो इस मूंग डाल केक को बनाने के लिए आप देसी घी या बटर का भी इस्तमाल कर सकते हैं देसी घी और बटर का भी फ्लेवर बहुत ही बढ़ी आएगा तो जब हमारा ऑईल हलका सा गरम हो जाएगा तब हम इसमें दो से तीन चमच बैट सेट नहीं हो जाती तो दोस्तो फ्लेम को हम पूरे टाइम मीडियम से लो पे ही रखेंगे ताकि यह अंदर से एकदम पर्फेक्ली पक जाए तो यहाँ पे दो से तीन मिनिट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं उपर से जो लेयर है हमारी यह सेट सी लग रही है और यह न दो से तीन मिनिट के लिए मीडियम फ्लेम पे ही पका लेंगे तो यहाँ पर दो से तीन मिनिट हो चुके हैं और हमारा मुंग डाल केक बहुत ही पर्फेक्ली सिक कर के तयार हो गया तो हम आपको इसको पलट के भी दखा देती हूं कि यह दूसरी साइड से भी बहुत ही तो अब हम इसको निकाल लेंगे और सर्फ कर देंगे तो दोस्तो अभी रेसिपी खतम नहीं हुई है अभी एक स्टेप और बाकी है तो लग रहा है ना दोस्तो यह बिल्कुल केक जैसा है तो अब मैं आपको इसको कट करके दिखा देती हूं कि यह अंदर से कितना सॉफ्ट ह और बाहर से एक दम से क्रंची है इसका टेक्स्चर इस चीज को बिल्कुल अलग बनाता है इसलिए मैंने इसका नाम मिक्स वेज मुंग डाल केक रखा अगर आपके मन में कोई और नाम हो तो मुझे जरूर कॉमेंट करके बताईएगा यहाँ आप देख सकते हैं कि कितना ब लगता है और खाने में और भी मदा आता है तो दोस्तों यह हमारा मिक्स वेज मुंग डाल केक अच्छा खासा चटपटा बनता है तो इसके साथ अगर आप कोई चटनी ना भी बनाएं केवल टमेटो केचप के साथ भी सब कर दे तो भी बड़िया लगता है होफुली आपक